हाई फ्रेंड्स वेलकम डू रीना व्यास चैनल आज मैं आपको बताने जा रही हूँ स्कैल्प स्क्रब स्कैल्प एक्सफॉलियशन के बारे में जी हाँ दोस्तों अभी समर में हमें बहुत जादा पसीना होता है जो की हमारे बालों में और हमारे स्कैल्प में चिपक जाता ह उसकी बचे से डर्स्ट भी चिपकती है भले अब घर के बाहर नहीं हुटले फिर भी घर में भी डर्स्ट आती है वो भी बालों में चिपक जाती है जिससे कभी-कभी बालों में स्मैल भी आने लग जाती है और हमें सबसे ज़्यादा हैर वोश की जगरत पढ़ती है समर मे क्योंकि हमारे बाल एक गम से अजीब से दिखने लग जाते हैं वर हलकी हलकी से smell भी आने लग जाते हैं क्योंकि पसीना बहुत होता है तो फ्रेंट्स इसमें सबसे ज़ादा जरूरी होता है ऐसे सीजन में वैसे तो हर सीजन में हमें हमारे जिस तरह हम हमारे स्कीन को exfoliate करते हैं उसी तरह से हमें हमारे हैर को भी exfoliate करना चाहिए तो friends यहाँ पर मैं आपको बताने जा रही हूँ एक homemade exfoliation जो घर का बना हुआ है और बहुत जादा चीज़े भी इसमें यूज नहीं की हुई है लेकिन जब आप इसका यूज करेंगे तो आपके बालों में तो शाहिन आएगी आएगी साथ ही साथ आपके scalp में जो भी dust है जमी हुई जो भी बद्बू आ रही है या किसी भी तरह को कोई infection भी है scalp में तो वो निकल जाएगा और आपका scalp अच्छी तरह से detox हो जाएगा clean हो जाएगा तो फ्रेंट सबसे पहले देख लेते हैं इसको किस तरह से बनाना है मैंने सबसे पहले यहाँ पे brown sugar ली है brown sugar में मैं थोड़ा सा honey add करूंगी brown sugar हमारे scalp के लिए बहुत ही अच्छी होती है यह आपकी skin को भी exfoliate करती है साथ ही आपके scalp को भी बहुत अच्छी तरह से exfoliate करती है इसके बाद में honey के बाद मैंने लिया है rose water जो skin के pH balance को maintain करता है और फिर लिया है apple cider vinegar जो बालों के लिए बहुत ही अच्छा होता है यह बालों में conditioning का काम करता है इन सारी चीज़ों को आपको बहुत अच्छी तरह से mix कर लेना यहाँ पे आपका scalp का pack ready हो गया जो आपके scalp को detox करेगा exfoliate करेगा तो यह बनके तयार हो गया है हमारा exfoliation pack यह आप देख सकते हैं किस तरह से बना है और इसकी खुश्बू भी बहुत अच्छी है जो आपके mood को भी fresh कर देगी इस pack को आपको थोड़े-थोड़े से बालों के partition करना है और उसमें आपको अच्छी तरह से इस pack को लगाना है आप जितना partition करेंगे उसमें उस pack को लगाते और अच्छी तरह से आपको इसका मसाज करना है इसी तरह से आपके पूरे scalp में आपको इसका अच्छी तरह से मसाज करना है और मसाज करने के बाद में आपको किसी भी plastic की cap से अपने सिर को बांध देना है ताकि उसको अच्छी तरह से heat मिले heat मिलने से आपका ये pack बहुत अच्छी तरह से work करेगा और आपके बालों में भी shine आजाएगी scalp भी अच्छी तरह से clean होगा इस pack को आपको 10-15 मिनिट तक बालों में रखना है आप ज़्यादा देर भी रख सकते हैं कोई भी problem नहीं है लेकिन आपको इस pack को सिर्फ पानी से wash करना है शैंपू नहीं लगाना है अगर आप चाहे आपको शैंपू को बेरा नहीं चलता है तो आप next day शैंपू कर सकते हैं वो भी शैंपू आपको पानी में dilute करना है मतलब की शैंपू को पहले पानी में डाल के और उसके बाद उस शैंपू का यूज करना है तो फ्रेंट्स इस तरह की information लेके मैं आपके पास आती हूँ मैंने scalp detox बताया आपको scalp exfoliation बताया और भी बहुत सारी अच्छे अच्छे वीडियो आने वाली है जो आपको इस समर में बहुत काम में आएगी तो ये चैनल अच्छा लगता है तो इसको like कीजिए, इसको share कीजिए, इसको subscribe कीजिए ताकि दूसरी females को भी इस तरह का benefit मिल सके और आप comment box में मुझे कुछ भी question कर सकते हैं मैं उसका answer जरूर आपको दूंगी और इस channel को देखने के लिए मेरे वीडियो को देखने के लिए, चैनल को subscribe करने के लिए लाइक करने के लिए आपका बहुत बहुत thank you तो फिर मिलते हैं हमारे next वीडियो में एक नए information के साथ तब तक के लिए, बाई बाई